हेलो फ्रेंड्स, एक बार पुनः आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम लोग जो vedang देखना है हम लोगों को, हमने पहले आप देखेंगे पिछले वीडियो में हमने बात की थी कि वेद के बारे में, फिर हमने ब्राह्मण ग्रंथ के बारे में किया, फिर आरण्यक के बारे में और फिर उपनिषद की चर्चा हमने की थी पिछले वीडियो में। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ जाइए हमारे प्लेलिस्ट में और वहाँ से आप उसे देख सकते हैं। आज हम लोग देखेंगे कि vedang kise kahte hai, उसके बाद हम लोग पुराण देखेंगे और उसके बाद smriti granth देखेंगे। तो तीनों को ही आज हम लोगों को एक वीडियो के अंदर देखना है। चलिए हम लोग देखते हैं। पहले देखिए वेद, जो आप जानते हैं कि वेद की रचना जो हुई थी उसकी रचना हमने बताया था कि लगभग 1500 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व के बीच में वेद की रचना हुई थी। उसके बाद आप देखिएगा कि वेद वैदिक काल समाप्त होता है जो कि 600 ईसा पूर्व में, तो उसके बाद आप देखें वैदिकोत्तर काल का समय प्रारंभ हो जाता है। जैसे कि इसी समय आप देखें बौद्ध ग्रंथ, जैन ग्रंथ, उसके बाद vedang, ये तमाम चीज़ों की रचनाएं होती हैं। तो इनको हम लोग बारी बारी से देख लेंगे। तो इसी में आज हम लोगों को vedang देखना है। तो आखिर vedang की रचना की ही क्यों गई, यानी इसकी रचना क्यों हुई? पहली चीज़ें तो यही है कि देखिए वेद जो है वो एकदम संस्कृत भाषा में लिखा गया था, यानी वेद की रचना जो हुई वो संस्कृत भाषा में हुई थी। उसकी संस्कृत जो है वो बड़ी ही क्लिष्ट थी, यानी कि जिसको आप बोल सकते हैं कि थोड़ी कठिन उसको थी कि हर व्यक्ति उसे नहीं समझ सकता था। इसीलिए वेदों को सरल रूप से, यानी उसके संस्कृत भाषा को सरलता से समझने के लिए वेदांग साहित्य की रचना हुई। इसीलिए बाद में वेदांग साहित्य की रचना की गई ताकि वेदों को सरलता से समझा जा सके, उसका उच्चारण भी अच्छे से किया जा सके, इसीलिए vedang की रचना की गई। इसका जो रचना काल है वो 600 ईसा पूर्व से 200 ईसा पूर्व माना जाता है कि इसी बीच में vedang की रचना हुई थी। तो आपसे सवाल यही पूछा जाएगा, आप जब ग्रेजुएशन सेमेस्टर फर्स्ट सेमेस्टर में हैं तो आपसे सवाल पहला तो यही बनेगा कि vedang kise kahte hai. उसके बाद आपसे दूसरा सवाल ये बनेगा कि vedang की संख्या कितनी है, तो इसकी संख्या 6 है। कौन कौन? तो शिक्षा, कल्प, व्याकरण, ज्योतिष, निरुक्त, छंद, ये 6 आपके वेदांग साहित्य हैं। तो अब बारी बारी से हम लोग उन छहों वेदांग साहित्य की और देखते हैं, यानी उसको समझते हैं। तो देखिए पहले शिक्षा, तो शिक्षा को देखिए वैदिक स्वरों का शुद्ध उच्चारण करने के लिए शिक्षा का निर्माण किया गया, यानी वैदिक स्वर, जैसे आज भी स्वर है ना, स्वर है, व्यंजन है, ये तमाम चीज़ें हैं ना, तो वैदिक स्वर को यानी जिसके माध्यम से चीज़ों को रिप्रेजेंट किया जाता था, वैदिक चीज़ों को लिखा जाता था, वैदिक ज्ञान दिया जाता था, उसको शुद्ध रूप से उसके शुद्ध उच्चारण के लिए, यानी उसकी भाषा को शुद्ध उच्चारित करने के लिए इसकी रचना की गई, यानी इसका निर्माण किया गया। किसका? शिक्षा का। तो शिक्षा को जो है वेद का नासिका बोला जाता है। नासिका का अर्थ होता है नाक, यानी वेद का नाक किसे कहा जाता है? तो वो शिक्षा को कहा जाता है। इसे ध्यान रखेंगे आप। अब देखते हैं हम लोग कल्प। कल्प किसे कहते हैं? तो ये देखिए, इसमें कर्मकांडों से संबंधित विधि या नियम दिए गए हैं, यानी इसमें जो कर्मकांड किए जाते थे, याज्ञिक कर्मकांड, जो यज्ञ से संबंधित कर्मकांड है या नियम से संबंधित कर्मकांड जो वैदिक काल में किया जाता था, उसी से संबंधित इसमें नियम के बारे में चर्चा की गई है। और कल्प की रचना किसके द्वारा की गई? तो गौतम ऋषि के द्वारा की गई। तो आपसे यही सवाल पूछा जा सकता है कि याज्ञिक कर्मकांडों के बारे में किस vedang में चर्चा है? तो पहला तो इसका जवाब आप कल्प कर दीजिएगा, कल्प vedang में। उसके बाद आपसे दूसरा सवाल कि इसकी रचना किसने की, तो ये है गौतम ऋषि के द्वारा। और इसे वेद का क्या बोला जाता है? तो इसे वेद का हाथ बोला जाता है। तो इसे वेद का हाथ बोला जाता है और शिक्षा को वेद का नाक बोला जाता है। तो ये दोनों चीज़ आप याद रखेंगे। उसके बाद आता है व्याकरण। तो व्याकरण, इसका संबंध देखिए भाषा संबंधित नियमों से है। तो देखिए जैसे कि संस्कृत व्याकरण, हिंदी व्याकरण, ये व्याकरण के बारे में आप जानते होंगे या पढ़े होंगे कि आपने हिंदी व्याकरण पढ़ा होगा। तो इसी को कहते हैं कि उसमें आप भाषा के संबंध में जानकारी को प्राप्त करते हैं व्याकरण में। तो जो व्याकरण है उसमें भाषा संबंधित जो ज्ञान प्राप्त किया जाता है, इसीलिए इसको भाषा से संबंधित ज्ञान को प्राप्त करने के लिए व्याकरण की रचना की गई। व्याकरण पर पहली बार रचना किसी ने की, यानी आपसे पूछा जाएगा व्याकरण पर सबसे प्राचीन लिखी गई ग्रंथ कौन है, तो पाणिनि का नाम आप जानते होंगे, उनकी रचना है अष्टाध्यायी। पाणिनि की रचना अष्टाध्यायी जो है व्याकरण पर लिखी गई सबसे प्राचीन ग्रंथ मानी जाती है, जो कि संस्कृत व्याकरण पर लिखी गई है। ये भी ध्यान रखिएगा, किस व्याकरण पे, तो संस्कृत पे। आपको पता है कि भारत की सबसे प्राचीनतम भाषा में से एक है संस्कृत, और इसीलिए हिंदी तो बाद की, बहुत बाद की भाषा है, हिंदी इंग्लिश ये सब तो बाद में इसका डेवलपमेंट हुआ या इसका ओरिजिन हुआ, लेकिन आप देखेंगे संस्कृत हमारी बहुत पुरानी भाषा है। तो जो संस्कृत भाषा है इसी पे सबसे पहली बार कोई व्याकरण पर ग्रंथ लिखा गया है, तो अष्टाध्यायी जो कि पाणिनि की रचना है। उसके बाद व्याकरण को वेद का मुख बोला जाता है, यानी मुख मतलब मुँह जिसको बोलते हैं आप, मुख बोला जाता है किसको, व्याकरण को, किसका, तो वेद का। तो ये ध्यान रखेंगे, शिक्षा को वेद का नाक, उसके बाद कल्प को वेद का हाथ और व्याकरण को मुख बोला जाता है वेद का। उसके बाद अब आ जाते हैं निरुक्त। ये चौथा जो है आप देखेंगे वेदांग साहित्य में चौथा साहित्य जो है निरुक्त, निरुक्त। तो इसका, इसकी रचना जो की गई थी क्लिष्ट एवं कठिन वैदिक शब्दों के व्याख्या हेतु निरुक्त की रचना की गई। यानी देखिए संस्कृत की जो वैदिक साहित्य में संस्कृत भाषा का जो प्रयोग हुआ है उससे संबंधित जो भी कलिष्ठ जो यानी कठिन जो चीज़ें थी, यानी कठिन शब्द जो थे, उसको आसानी से समझाने के लिए व्याकरण की ये माफ़ कीजिएगा निरुक्त की रचना की गई। तो इसकी इसके मतलब रचनाकार कौन है? तो यास्क। यास्क ऋषि को जो है इनको बोला जाता है निरुक्त के रचनाकार। यानी निरुक्त से संबंधित आपसे सवाल पूछा जाए कि किसने रचना की, तो यास्क के द्वारा, ये ध्यान रखेंगे आप, यास्क ऋषि के द्वारा निरुक्त की रचना की गई ये। और इसको वेद का कान बोला जाता है, तो निरुक्त को वेद का कान बोला जाता है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। सबसे पहले तो शिक्षा को आप जानते हैं, शिक्षा को नाक वेद का बोला जाता है। उसके बाद आप देखिए कल्प को हाथ बोला जाता है, उसके बाद व्याकरण को मुख बोला जाता है और निरुक्त को जो है कान बोला जाता है। तो इसको आप ये याद रखेंगे। उसके बाद आ जाइए निरुक्त के पश्चात आप देखेंगे छंद। तो छंद जो है पदों के सूत्रबद्ध करने के लिए छंद की रचना है। पदों को पद, गद और पद ये दोनों तो आप जानते ही होंगे। तो पद को सूत्रबद्ध यानी एक साथ समायोजित करके रखने के लिए जो रचनाएं की गई वो छंद है, ठीक है। और छंद पर पहली बार रचना जो लिखी गई है पिंगल मुनि के द्वारा लिखी गई है। तो ये ध्यान रखेंगे कि पिंगल मुनि के द्वारा छंद पर पहली बार रचना लिखी गई, जिसको छंद, आप छंद से संबंधित कौन ऋषि हैं तो ये याद रखेंगे पिंगल मुनि। उसके बाद देखिए छंद को पैर बोला जाता है, वेद का पैर किसे बोला जाता है तो छंद। देखिए सीधा बात है, ये पैर में क्या पहनता है, महिलाएं पैर में क्या पहनती है, ये आप अगर ध्यान रखें तो ये सवाल बन जाएगा कि पैर किसे बोला जाता है वेद का, तो वो छंद है। तो कैसे, तो देखिए महिलाएं पैर में क्या पहनती हैं तो पायल। पायल जब पहनती है और वो चलती हैं तो उससे छन छन का आवाज़ आता है, तो इसीलिए आप ये ध्यान ध्यान रखिएगा छंद हो गया किसका, तो पैर का, और शिक्षा का हो गया नाक, और व्याकरण का हो गया मुख, और कल्प मतलब हाथ हो गया, तो ये ध्यान रखेंगे। उसके बाद निरुक्त का हमने बता ही दिया था आपको कान। उसके बाद आ जाइए ज्योतिष। ज्योतिष जो है शुभ मुहूर्त में याज्ञिक अनुष्ठान करने हेतु गृह नक्षत्रों का अध्ययन करके सही समय ज्ञात करने के लिए ज्योतिष की रचना की गई। आज भी जानते हैं कई एक ज्योतिष ग्रंथ कई एक लिखे गए हैं बाद में, तो आज भी आप जानते हैं कि कोई भी शुभ मुहूर्त को देखने के लिए ज्योतिष ग्रंथों को ही पढ़ा जाता है और उसके आधार पे ही आपको बताया जाता है कि कब ये शुभ मुहूर्त आएगा और या कब नहीं आएगा। तो जब शुभ मुहूर्त होता है तो तभी कुछ याज्ञिक कांड है या कर्मकांड है या फिर आप देखें गृह से संबंधित कोई कार्य है या नक्षत्र का अध्ययन करने के समय इसका प्रयोग किया जाता है, इसीलिए ज्योतिष की रचना की गई थी इन तमाम चीज़ों को समझने बूझने के लिए। ज्योतिष पर सबसे प्राचीन जो ग्रंथ किसके द्वारा लिखी गई थी, लगध मुनि के द्वारा। आप देखिए हमने ग्रंथ की चर्चा इसलिए नहीं की है क्योंकि आप इसमें फंस जाइएगा, लेकिन आपसे पूछा जाएगा कि ज्योतिष से संबंधित कौन मुनि थे, यानी कौन रचनाकार थे, तो लगध मुनि थे, ये याद रखिएगा। उसके बाद इसका संबंध किससे है, तो ज्योतिष मतलब नेत्र। आप जानते हैं कि आँख मतलब आँख से ही हम लोग किसी भी चीज़ को देखते हैं, आँख से मतलब ज्योति हम लोगों को मिलता है, यानी आँख से ही हम लोग रोशनी देख पाते हैं या अन्य चीज़, संसार की अन्य चीज़ों को देख पाते हैं आँख की वजह से। तो ज्योतिष का संबंध आप आँख से ऐसे जोड़िएगा कि हम लोग कोई भी चीज़ देखते हैं, प्रकाशमान्य चीज़, ये जो प्रकाश पड़ती है कहीं, तो उसके बाद हम लोग जो प्रकाश की सहायता से देख पाते हैं, तो वो आँख की सहायता से, तो और वो ज्योतिष जो है वो प्रकाश का ही रूप है, तो इसीलिए इसको जोड़िएगा कि आँख से संबंधित है कौन, ज्योतिष। तो चलिए vedang तो खत्म हो गया, अब हम लोग देख लेते हैं थोड़ा पुराण को कि पुराण आखिर कौन है कौन है। पुराण का अर्थ होता है प्राचीन, यानी मतलब काफ़ी प्राचीन जो चीज़ें हैं उसी को पुराण बोला जाता है। तो सबसे पहले तो इसका मतलब ही याद रखिएगा कि प्राचीन का अर्थ होता है पुराण, पुराण का मतलब होता है प्राचीन। पुराणों से प्राचीन शासकों की वंशावली की जानकारी मिलती है। आप ये जानिए कि इतने धर्म ग्रंथ की आप जो जानकारी प्राप्त करते हैं तो आखिर इसका क्या उद्देश्य है। इतिहास के छात्र होने के साथ साथ आप इसे क्यों पढ़ना चाहते हैं या आप क्यों पढ़ रहे हैं, इसकी कोई ज़रूरत तो होगी ही ना। तो इसके लिए यही ज़रूरत है कि आप पुराणों से, पुराण की सहायता से प्राचीन राजाओं महाराजाओं उसके वंशावली के बारे में जानकारी प्राप्त कर पाते हैं। तो पुराण ही एक ऐसा ग्रंथ है जिससे प्राचीन राजाओं महाराजाओं के बारे में जानकारी प्राप्त होता है। तो ये बात आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। और पुराण का अर्थ होता है प्राचीन। तो पुराण में ऐतिहासिक कथाओं का क्रमबद्ध विवरण दिया गया है। पुराण के रचयिता जो थे लोमस लोमहर्ष ऋषि और उग्र श्रवा थे। उनके पुत्र हैं, लोमहर्ष ऋषि के ही पुत्र उग्र श्रवा हैं। ये दोनों ही ने बाप बेटे ने मिलकर पुराण की रचना की, ये याद रखिएगा। और पुराण में किसकी जानकारी मिलती है, तो विभिन्न प्रकार के प्राचीन राजवंशों की जानकारी पुराण में मिलती है। तो अब पूछा जाएगा कि आपसे कि आखिर पुराणों की संख्या कितनी है, तो पुराण की संख्या 18 है, 18 पुराण है और उसी को महापुराण भी बोला जाता है और 18 उप पुराण भी हैं। चाहे आपसे पुराण पूछे या उप पुराण पूछे तो दोनों की ही संख्या 18 है, ये आप ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए पुराणों में केवल 5 पुराण को ही प्राचीन राजवंशों का वर्णन, मतलब देखिए 18 पुराण है, लेकिन इतिहास के छात्र होने के साथ आपको किस पुराण की जानकारी रखनी चाहिए, तो इसमें यही है कि आपको मात्र 5 पुराण की रच मतलब जानकारी होनी चाहिए। यानी उस उनमें से कौन-कौन वो पुराण है, तो देखिए मत्स्य पुराण, पुराणों में सबसे प्राचीन पुराण जो है वो मत्स्य पुराण है। उसके बाद देखिए वायु पुराण ये है। तो ये 5 पुराण में 2 पुराण हम बता दिए, अब 3 पुराण और देख लीजिए कि कौन-कौन है जिनके बारे में हमें जानकारी रखनी है। फिर देखिए विष्णु पुराण है, ब्रह्मांड पुराण है और फिर भागवत पुराण है। ये 5 पुराण के ही बारे में हमको जानना है। चूँकि हम इतिहास के छात्र हैं, हम कोई धर्मशास्त्र का अध्ययन नहीं कर रहे हैं, यानी हम संस्कृत का अध्ययन नहीं कर रहे हैं, हमको इतिहास का अध्ययन करना है और इतिहास से संबंधित जो इतिहास में जिसका रिलेवेंट है यानी जिसका उपयोग है उसी को हमको जानना है, यानी हमको उन चीज़ों को नहीं जानना है जो कि इतिहास से संबंधित नहीं है। तो ये आप ध्यान रखेंगे। अमर सिंह एक गुप्तकालीन जो है कवि हैं, तो इनकी रचना अमर कोश है, ठीक है। तो उसी में इन्होंने पुराण के पांच लक्षण बताए, यानी बताते हैं कि प्रत्येक पुराण का पांच लक्षण होता है, उसको पांच भाग, यानी प्रत्येक पुराण को इन्होंने पांच भागों में बांटा है। कैसे? तो उसको बोला जाता है सर्ग, प्रतिसर्ग, मनवंतर, वंश, वंशानुचरित। फिर से देखिए, सर्ग, प्रतिसर्ग, मनवंतर, वंश, वंशानुचरित। तो ये किन्होंने इसका विभाजन किया है? तो अमर सिंह ने, और अपनी रचना अमरकोश में। अमरकोश तो याद हो जाएगा, अगर अमर सिंह रखेंगे याद तो अमरकोश याद हो ही जाएगा। तो इन्होंने पुराण को पांच वर्गों में बांटा और बताया कि भाई सर्ग, प्रतिसर्ग, मनवंतर और वंश, वंशानुचरित ये पुराण के भाग हैं। अब देखिए इतिहास के छात्र के लिए कौन-कौन सी रचनाएं जरूरी है, यानी पुराण के इस पांच भाग में कौन-कौन से आपको पूछा जाएगा, पुराण के किस भाग का प्रयोग इतिहास के छात्र होने के साथ साथ आप इतिहास विषय में को पढ़ने में करेंगे। तो वंशानुचरित का प्रयोग किया जाता है। वंशानुचरित का मतलब होता है कि वंशावली के बारे में जानकारी, यानी राजा महाराजा के वंशावली के बारे में जानकारी जिसमें मिलता है उसी को बोला जाता है वंशानुचरित। और हमने आपको बताया पुराण का मतलब होता है प्राचीन, और उसमें आप देखेंगे प्राचीन राजवंशों या राजा महाराजाओं की वंशावली के बारे में हमें जानकारी मिलती है, तो इसीलिए इसको पुराण बोला जाता है। तो आप इसमें ये बात जरूर याद रखिएगा कि इतिहास के दृष्टि से पुराण के किस भाग का यूज किया जाता है, यानी इम्पोर्टेंट ज़्यादा है, तो वो है वंशानुचरित का, ये आप जरूर याद रखेंगे। उसके बाद देखिए सबसे प्राचीन पुराण कौन है? तो मत्स्य पुराण है। मत्स्य पुराण को सबसे प्राचीन पुराण माना जाता है, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। उसके बाद अब हम लोग देखते हैं स्मृति, रुकिए, अब कुछ ऐसे पुराण हैं जिनका संबंध किसी अन्य राजवंश से भी रहा है। कुछ जैसे कि आप देखेंगे prachin Bharat में कई एक राजवंश हुए, जैसे गुप्त वंश है, मौर्य वंश है, शुंग वंश है, सातवाहन वंश है। तो ये तमाम जो राजवंश हैं, तो इनके बारे में जो किस पुराण में आपको जानकारी मिलती है, तो ये ध्यान रखिएगा। मौर्य वंश से संबंधित जो जानकारी हमें मिलती है वो विष्णु पुराण में मिलती है। शुंग वंश और सातवाहन वंश से संबंधित जो जानकारी मिलती है वो मत्स्य पुराण में मिलती है। और गुप्त वंश से जानकारी हमें मिलती है गुप्त वंश के बारे में, वो वायु पुराण में मिलती है। तो ये आप पुराण और राजवंश, जो कौन से राजवंश से कौन सा पुराण संबंधित है, यानी देखिए विष्णु पुराण में आपको ये जानकारी मिलेगा कि मौर्य वंश के संस्थापक जो हैं चंद्रगुप्त मौर्य हैं, उसके बाद बिंदुसार बना, फिर अशोक बना, फिर आप देखिएगा और भी अन्य शासक बने, इसके बाद अंतिम शासक जो है बृहद्रथ था। तो इसके बारे में आपको कहीं जानकारी मिलती है तो वो आप पुराण अगर आपको दिया हुआ हो तो आप एकदम आंख मूंद के इसी को टिक कीजिएगा, विष्णु पुराण में ही हमको मौर्य वंश के बारे में जानकारी मिलती है। उसके बाद शुंग और सातवाहन वंश के बारे में अगर कोई भी संबंधित सवाल पूछा जाए कि आखिर किस पुराण में इसकी जानकारी मिलती है, तो वो मत्स्य पुराण में। उसके बाद आप गुप्त वंश से संबंधित किस में जानकारी मिलती है, तो वायु पुराण में। ये बात आप ध्यान रखिएगा, ये तीनों ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव में आपके सवाल बन सकते हैं। और अगर आप पुराण, अब देखिए पुराण तो हम लोग देख लिए, लेकिन अब ये ध्यान रखिए कि पुराण से संबंधित आपसे सब्जेक्टिव क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा। तो आपसे सब्जेक्टिव क्वेश्चन यही पूछा जाएगा कि पुराणों के बारे में लिखिए और मतलब पुराणों पे टिप्पणी लिखिए। दूसरा सवाल ये हो सकता है कि पुराणों पर प्रकाश डालिए, प्राचीन ग्रंथ पुराण जो है उसके बारे में लिखिए। ये तीन सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। वेदांग से जैसे आपसे पूछा जाएगा कि वेदांग के बारे में लिखिए, वेदांग पर प्रकाश डालिए, या आपसे सवाल ये पूछा जाए कि vedang kise kahte hai और वेदांग की संख्या कितनी है और वेदांग की के प्रकारों के बारे में लिखिए, तो ये भी सवाल आपसे पूछा जा सकता है। और पुराण से भी ये सवाल पूछा जा सकता है। चूँकि आपको एग्जाम का पैटर्न पता होगा, हमने पिछले वीडियो में बताया है आपको कि एग्जाम का जो पैटर्न है उसमें आपसे दस ऑब्जेक्टिव पूछे जाएंगे और उसके बाद आपसे चार क्वेश्चन जो होगा पाँच नंबर का पूछा जाएगा, यानी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन। तो शॉर्ट आंसर क्वेश्चन में ही आपसे ऐसे सवाल किए जाएंगे। उसके बाद आपसे ये भी पूछा जा सकता है लॉन्ग आंसर क्वेश्चन में भी आपको पुराण, वेद, आरण्यक, उपनिषद, इन तमाम चीज़ों को जोड़ के आपसे पूछ दे कि भाई आप जो है कि लॉन्ग आंसर में कि इनके बारे में बताइए, तो ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसीलिए आप थोड़ी बारीकी से और धीरे-धीरे और एक-एक चीज़ को पढ़ते जाइए, उसको नोट डाउन कीजिए और बस यही फॉर्मेट रखिएगा। इसमें से जितनी बातें आपको याद रहेंगी उसी को आपको जाके लिखना है। इससे संबंधित देखिए बहुत चीज़ें हैं जो कि आप उसे पढ़ नहीं सकते और उसको याद भी नहीं रख पाइएगा, लेकिन जितनी भी चीज़ें हैं इसमें, जितनी भी हम बातें बता रहे हैं ये सभी इंपॉर्टेंट है। और बस इतना याद अगर रख लेते हैं तो आप आशा कीजिए कि आपके बहुत अच्छे मार्क्स आने वाले हैं और अच्छे नंबर आएंगे भी आपके। तो आप बस तैयारी हमारे हिसाब से कीजिए, जिस तरह हम पढ़ा रहे हैं उस तरह कीजिए। इसीलिए हमने हैंड रिटन नोट्स आपके लिए यूज किया है, ना कि हमने पीडीएफ का यूज किया है, बस आप ही की सहूलियत के लिए, ताकि आप समझ पाए कि कैसे आप लिख सकते हैं और कैसे इसकी चर्चाएं कर सकते हैं। दूसरी बात, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ये सारे के सारे हैंड रिटन नोट्स आपको टेलीग्राम चैनल पे हमारा मिल जाएगा, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। आप वहां से जाइए और टेलीग्राम में ज्वाइन करके आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। जितने भी टॉपिक हम पढ़ा रहे हैं सबका वहीं पे लिंक हम ये पीडीएफ डालते हैं, तो वहीं से आप प्राप्त कर सकते हैं। फिर देखिए, अब देखते हैं हम लोग smriti sahitya। पुराण हम लोग देख लिए, उसके बाद हम लोग वेदांग देख लिए, अब smriti sahitya। आखिर smriti sahitya कहते किसको हैं? तो smriti sahitya की रचना पहले देखिए ये हुआ कि द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व से लेकर पूर्व मध्यकाल तक smriti sahitya की रचना की गई। देखिए smriti sahitya एक नहीं है, कई एक, इसकी भी संख्या कितनी है वो भी हम बताएंगे। लेकिन smriti sahitya की रचना के बारे में कार्य, इसका कालखंड अगर पूछा जाए तो आप बताइएगा द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व यानी सेकेंड सेंचुरी बीसी से लेके पूर्व मध्यकाल तक, यानी जो कि मध्यकाल से पहले का दौर है, बारह सौ छह से पहले का दौर है, वहाँ तक इसकी रचनाएं होती रही, मतलब भिन्न भिन्न कालों में इसकी रचनाएं होती रही। अब देखते हैं कि कुछ महत्वपूर्ण smriti जो है उनके बारे में देखिए, तब आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे कैसे इसकी रचनाएं भिन्न भिन्न कालों में कैसे हुई। तो देखिए मनुस्मृति, ये सबसे प्राचीन smriti है। आपसे पूछा जाएगा कि सबसे पुराना पुराण कौन है, तो आपको अभी हम बताए थे मत्स्य पुराण। और आपसे पूछा जाएगा सबसे पुरानी smriti कौन है, तो मनु smriti, ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए याज्ञवल्क्य smriti है, नारद smriti है, पराशर smriti है, बृहस्पति smriti और कात्यायन smriti है। अब आपसे पूछा जाएगा सबसे प्राचीन smriti मनु smriti है, तो इसकी रचना कब हुई? तो ये शुंग काल में हुई। ये पुष्यमित्र शुंग जो कि शुंग वंश के संस्थापक थे, उसी के समय इसकी रचना हुई। किसकी? मनु smriti की, ये याद रखेंगे आप। उसके बाद देखिए याज्ञवल्क्य smriti जो है इसकी रचना मौर्योत्तर मौर्य काल, हाँ मौर्य काल में इसकी रचना हुई। तो याज्ञवल्क्य smriti के बारे में आप ये ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए नारद smriti, उसके बाद पराशर smriti, बृहस्पति smriti और कात्यायन smriti, इन तमाम स्मृतियों के बारे में आप देखेंगे तो इसकी रचना जो हुई है वो गुप्त काल में हुई है। एक मुझे मौर्य काल में डाउट लग रहा है, थोड़ा हम देख लें, माफ़ कीजिएगा ये मौर्य काल नहीं होगा, मौर्योत्तर काल होगा, यानी मौर्य के बाद के काल में, जो कि आप देखेंगे शुंग वंश की भी स्थापना जो होती है मौर्य काल के बाद होती है। इसीलिए मुझे ये डाउट हुआ था कि ये मौर्य काल तो होना नहीं चाहिए, हमने मिस मतलब मिस्टेक कर दिया है यहाँ पे। तो आप इसको मौर्योत्तर काल लिख लेंगे, मौर्योत्तर काल में यानी मौर्य के बाद का काल। तो इसमें इसकी रचना हुई किसकी, तो आप ये याद रखेंगे याज्ञवल्क्य smriti की रचना मौर्योत्तर काल में हुई। उसके बाद आप देखिएगा नारद smriti है, पराशर smriti है, बृहस्पति smriti और कात्यायन smriti, ये सभी के सभी ये जो है गुप्त काल में लिखी गई हैं। उसके बाद आपसे जो अंतिम smriti है, जो कि हमने बताया था कि गुप्तोत्तर काल तक इसकी रचना हुई, तो देवल smriti एक है, तो उसकी भी रचना गुप्तोत्तर काल तक मानी जाती है। तो ये बात आप ध्यान रखेंगे कि smriti साहित्य की रचना कब और किस समय हुई और कौन-कौन सी smriti साहित्य है और कौन सबसे पुराना है। तो मनु smriti सबसे पुराना है जो कि शुंग काल का है, याज्ञवल्क्य smriti मौर्योत्तर काल का है, नारद, पराशर और बृहस्पति और कात्यायन smriti जो है गुप्त काल का है और देवल smriti जो है गुप्तोत्तर काल का है। ये आप ध्यान रखेंगे। इसके बाद देखिए अब देखना है कि खाई smriti साहित्य में आखिर जानकारी क्या मिलती है। तो इस साहित्य में देखिएगा इसमें जो जानकारी मिलती है मनुष्य के व्यक्तिगत जीवन के बारे में जानकारी मिलती है, उसके पारिवारिक स्थिति के बारे में यानी फैमिली की जो पोजीशन है या स्थिति है, कंडीशन है उसके बारे में, उसके सामाजिक नियमों के बारे में जानकारी मिलती है। यानी इस smriti में देखिएगा कि व्यक्ति के बारे में बताया गया कि उसको क्या करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। उसके बाद आप देखेंगे उसके परिवार से संबंधित नियम कानून बताए गए हैं और समाज से संबंधित नियम कानून के बारे में इसमें चर्चा मिलती है। इसी में बताया गया कि बताया गया है कि मतलब पुरुष के लिए क्या नियम है, महिलाओं के लिए क्या नियम है, महिलाओं की स्थिति क्या होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, इन तमाम चीज़ों की चर्चा smriti ग्रंथों में ही मिलती है। तो यही है पूरा का पूरा smriti ग्रंथ। अब हमने ये जो प्रयास किया था इसमें हमने आपको बताया vedang है, पुराण है, smriti है। उसके अलावे अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे कि दो महाकाव्य हमारे पास हैं, महाभारत और रामायण, उसको देख लेंगे। फिर हम लोग उसी में हम लोग देख लेंगे बौद्ध और जैन ग्रंथ।
तो बारी बारी से हम लोग एक एक करके इसको देखेंगे। आप देखिएगा कि आपका सिलेबस धीरे धीरे कंप्लीट होता हुआ नज़र आएगा। सेमेस्टर फर्स्ट का जो भी जो भी बच्चे होंगे सेमेस्टर फर्स्ट से संबंधित इतिहास विषय जिन्होंने लिया होगा तो उनके लिए यही सिलेबस है, उसमें यही सब ग्रंथ को पढ़ना है। तो इसी को हम लोग बारी बारी से प्रयास कर रहे हैं कि इसे समाप्त करें और इसको बताएं, ताकि इससे संबंधित जो भी आपके पास प्रश्न ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव या दीर्घ उत्तरी, लघु उत्तरी संबंधित जे जो भी सवाल हो, जैसा भी हो, उसे आप बना सकें। तो आप इसे ज़रूर देख लीजिए और इसको आप नोट डाउन ज़रूर रखिएगा ताकि आपको बराबर रिवीजन करने का मौका मिल सके, या नहीं तो आप पीडीएफ फॉर्म में हम पीडीएफ डाल देंगे, उसको आप निकलवा सकते हैं। चलिए, अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को और शेयर ज़रूर कीजिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।